नमस्कार दोस्तों, अब तक ये तो सुना था कि छपरी मवाली टाइप के लोग होटल का बिल दिए बिना चले जाते हैं, खा पी कर बिल की जगह धमकी देकर चले जाते हैं। लेकिन दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा कि प्रधानमंत्री Narendra modi जब ये बड़ा वाला कैमरा लेकर जैकेट, टोपी और वो हैट लगाकर फोटो खींचने की एक्टिंग करने के लिए कर्नाटका गए थे, तो जिस होटल में वो रुके उस होटल का बिल ही नहीं भरा। बड़ा खुद को फकीर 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 कहते हैं, लेकिन अस्सी लाख का बिल बकाया छोड़कर चले आए। अब अस्सी लाख का बिल बकाया छोड़ा तो फिर फकीर जी का कुल बिल कितना होगा, आप तो अंदाजा भी नहीं लगा सकते। अरे भैया मोदी जी, मैं तो मध्यम वर्गीय घर में पैदा हुई, आपकी तरह फकीर तो हूँ नहीं, फिर भी मुझे ये जानकारी है कि भाई जब सरकारी प्रधानमंत्री हैं तो फिर आपको कर्नाटका के सरकारी गेस्ट हाउस में रुकना चाहिए था। अरे भाई कर्नाटका के वी वी I P सरकारी गेस्ट हाउस में रुक जाते, आपको रेडिसन में क्यों रुकना था? सरकारी गेस्ट हाउसों में आपको नींद नहीं आती क्या? अरे सरकारी गेस्ट हाउस में मशरूम की सब्जी नहीं बनती क्या प्रधानमंत्री जी? आपको तो परमात्मा ने भेजा है, परमात्मा ने रेडिसन में रुकने के लिए कहा होगा क्या? जब आप बायोलॉजिकल नहीं हैं, आपने तो हिमालय में तपस्या की है, स्टेशनों पर चाय बेची है, तो फिर आपको रेडिसन में ही नींद आती है क्या? सरकारी गेस्ट हाउस काटता है? सरकार ने सरकारी मेहमानों के लिए सरकारी गेस्ट हाउस बनाए हैं और महामानव देश के टैक्स पेयर का पैसा प्राइवेट होटलों में उड़ा रहे हैं। वाह।
बाकी सब लोग बायोलॉजिकल हैं, माता पिता से पैदा हुए हैं। Narendra modi बायोलॉजिकल नहीं है। Narendra modi जी ऊपर से टपक के आए हैं, उनको परमात्मा ने हिंदुस्तान भेजा है।
चलिए अब मैं आपको आगे की बात बताती हूँ, पूरी कहानी समझाती हूँ कि कैसे फकीर भाई साहब बिना बिल चुकाए खा पी कर खिसक लिए। तो कहानी यहाँ से शुरू होती है कि अप्रैल दो हज़ार तेईस में मैसूर यात्रा के दौरान Narendra modi जिस होटल में ठहरे थे, उस होटल वाले ने अस्सी लाख रुपए के बिल का भुगतान न करने पर कानूनी कार्रवाई करने की धमकी देनी शुरू कर दी है। बोला बिल चुकाओ नहीं तो कोर्ट जाऊंगा, अस्सी लाख कम तो होते नहीं है। होटल वाला बोला कि एक साल से बिल नहीं दिया गया, ब्याज भी लगाऊंगा, अस्सी लाख का बिल लाओ और नौ लाख रुपए ब्याज का लाओ, नहीं तो अब जज साहब ही पैसा दिलाएंगे। होटल वाला तकादे पर तकादा मांगने लगा, तभी मामला खुल गया। तभी पता किया गया कि फकीर साहब इतना बिल बिना दिए चले गए तो कर्नाटका करने के लिए क्या गए थे। तब पता चला कि श्री मोदी जी project tiger के पचास साल पूरे होने पर एक कार्यक्रम का उद्घाटन करने के लिए मैसूर गए थे, जिसका आयोजन राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी कि एन टी सी ए और पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा किया गया था। अब उद्घाटन में इतना पैसा उड़ रहा है, इतने में तो ना जाने कितने टाइगरों का भला हो जाता भाई।
कर्नाटक के राज्य वन विभाग को नौ से ग्यारह अप्रैल तक यानी कि तीन दिन के लिए तीन करोड़ रुपए की लागत से कार्यक्रम करने के लिए कहा गया था और सौ प्रतिशत केंद्रीय सहायता का आश्वासन दिया गया था। मतलब ये कि मोदी जी का खर्चा पानी तीन दिन के लिए देख लेना, तीन करोड़ में मामला हो जाएगा। कार्यक्रम पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और एन टी सी ए के वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशानुसार कम समय में आयोजित किया गया और कार्यक्रम की कुल लागत जो थी वो छह दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए तक पहुंच गई। कितनी पहुंच गई अब सोचिए आप, छह दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए। देख रहे हो विनोद, देश के पैसे के साथ कैसे विनोद किया जा रहा है। तीन करोड़ का कार्यक्रम छह करोड़ में पहुंच गया और तब कर्नाटक में भी बीजेपी की ही सरकार थी और दिल्ली में तो फकीर साहब जमे हुए हैं, वो तो आपको ज्ञात ही है ना दोस्तों। तो आगे हुआ ये कि केंद्र सरकार की तरफ से तीन करोड़ रुपए जारी कर दिए गए, लेकिन राज्य वन विभाग और पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने तीन दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए जारी नहीं किए। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और एन टी सी ए के बीच हुए पत्रों के अध्ययन से पता चला कि इस कार्यक्रम की लागत मूल रूप से तीन करोड़ रुपए निर्धारित की गई थी, लेकिन एन टी सी ए अधिकारियों द्वारा दिए गए निर्देशों और प्रधानमंत्री के कार्यक्रमों की आवश्यकताओं के अनुसार कुछ अतिरिक्त गतिविधियों को शामिल किया गया और इसलिए जिस इवेंट मैनेजमेंट कंपनी को कार्यक्रम का काम सौंपा गया था उसने एक संशोधित कोटेशन प्रस्तुत किया और उसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान सभी अधिकारियों को भेजा गया। कर्नाटका के प्रधान मुख्य वन संरक्षक ने उनतीस सितंबर दो हज़ार तेईस को एन टी सी ए नई दिल्ली के उप महानिरीक्षक को पत्र लिखकर बकाया राशि की याद दिलाई, लेकिन एन टी सी ए ने बारह फरवरी दो हज़ार चौबीस को जवाब में लिखा कि मैसूर के रेडिसन ब्लू प्लाजा में प्रधानमंत्री के दल के ठहरने से संबंधित खर्च की प्रतिपूर्ति राज्य सरकार द्वारा की जानी चाहिए। इसके बाद बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस को वर्तमान पी सी एफ सुभाष के मालखेड़े द्वारा एक और पत्र लिखा गया जिसमें एन टी सी ए को बकाया राशि की याद दिलाई गई, जिसमें प्रधानमंत्री जी के रेडिसन ब्लू प्लाजा में ठहरने के दौरान होटल बिलों का भुगतान न करना भी शामिल था, जिसकी राशि जानते हैं कितनी थी? जिसकी राशि अस्सी दशमलव छह लाख रुपए थी। अब इसी बीच रेडिसन ब्लू प्लाजा ने इक्कीस मई दो हज़ार चौबीस को उप वन संरक्षक बसवराजू को पत्र लिखकर उन्हें हमारी होटल सेवाओं के उपयोग के बारह महीने के बाद भी बिलों का भुगतान न करने की याद दिलाई। पत्र में कहा गया कि लगातार फॉलोअप और रिमाइंडर के बाद भी इन बिलों का भुगतान नहीं किया गया है। अब इसमें आगे कहा गया कि बकाया राशि पर अठारह प्रतिशत ब्याज लागू होगा और बारह दशमलव नौ लाख अब ब्याज के भी जुड़ जाएंगे। होटल वालों ने एक जून दो हज़ार चौबीस तक बकाया राशि को भुगतान न करने की स्थिति में कानूनी कार्रवाई करने की धमकी तक दे डाली कि अगर भैया हमारा पैसा हमको नहीं मिला तो हम कोर्ट चले जाएंगे।
अब जाकर कर्नाटक की Congress सरकार मोदी जी के होटल का बिल भरने के लिए राजी हो गई है कि भैया हम बिल भर देंगे, अस्सी लाख रुपए हम दे देंगे। तो दोस्तों, फकीर हो तो हमारे फकीर जैसा हो, वरना फिर फकीरी बेकार है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, चलते हैं आगे। राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद। ये सारी जानकारी द हिंदू ने छापी है। अभी के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।